इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. बिलेजो टेबलेट एंटी हिटमाइन नामक दवाओं के समूग के अंतरगत आता है. इसका उपयोग अलजी के लक्षनों जैसे कि बहती नाक, भरी हुई नाक, छीकने, आखों से पानी आना और भीड या भरापन के उपचार में किया जाता है. बिलेजो टेबलेट को खाने के एक घंटे पहले या दो घंटे बाद लिया जा सकता है, लेकिन अधिक से अधिक लाप पाने के लिए इसे एक ही समय पर लें. इसे आपके डॉक्टर की सलाह के रूप में लिया जाना चाहिए. खुराक और आप इसे कितनी बार लेते हैं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसे किस लिए ले रही हैं. आपका डॉक्टर तै करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने की कितनी आवश्यक्ता है. याद रखे कि खुराक दवा के प्रकार, यानि की टैबलेट या सिर्फ उम्र और व्यक्ती की वर्तमान चिकित्सा स्थिती के आधार पर तै की जाती है. आपको यह दवा तब तक लेनी चाहिए जब तक यह आपके लिए निर्धारित है. यदि आप लक्षणों में कोई सुधार नहीं देखते हैं, तो डॉक्टर से परामर्ष ले. इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में सिर्दर्द और उनींदापन शामिल है. अगर ये आपको परेशान करते हैं या गंभीर लगते हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं. उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं. आम तोर पर इस दवा के साथ उपचार के दोरान बहुत सारे तरल पदार्ट पीने की सलाह दी जाती है. चक्कर आने पर काबू पाने के लिए ड्राइविंग या ध्यान आकर्षित करने वाली गतिविधियों से तब तक बचें जब तक आप यह नहीं जानते की दवा आपको कैसे प्रभावित करती है. इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं. आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी पता होना चाहिए जो आप ले रहे हैं क्यूंकि इन में से कई दवाएं इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं. दवा लेने से पहले आपको फलों के रस से बचना चाहिए. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक क करें और और आपको क्लिक करें. धन्यवाद.